हाय फ्रेंड्स, जब भी आपको छोटी मोटी भूख सताए तो फ्रेंड्स आप इस पोहे की recipe को ज़रूर ट्राई करना। बहुत ही परफेक्ट तरीके से पोहे बनाने की recipe आपके साथ शेयर कर रही हूँ। अगर आपके पोहे खिले खिले नहीं बनते या फिर अच्छे नहीं बनते तो इस recipe को देखने के बाद में आपके पोहे बहुत ही ज़्यादा मज़ेदार बनेंगे। तो hi friends, welcome to Kamla's kitchen. तो चलिए मैं आज आपको पोहे बता, बनाना बताती हूँ। तो मैंने यहाँ पे पोहे लिए हैं। तो मैंने एक कटोरी पोहे लिए हैं। जितने भी आप क्वांटिटी आप अपने हिसाब से कर सकते हो, कम या ज़्यादा अपनी फैमिली के हिसाब से। तो बस आपको पोहे लेने हैं और उस कोई बड़े बर्तन के अंदर इनको मैंने निकाल लिया है और अब हम इसके अंदर डालेंगे पानी। तो पानी हमें इतना डालना है कि पोहे हैं वो अच्छे से कवर हो जाएं, मतलब पोहे डूब जाएं, इतना पानी हमें डालना है। और हाथ से थोड़ा सा मिक्स कर देंगे क्योंकि पोहे हैं ना वो चिपके हुए रहते हैं कई, तो कई भीगते नहीं हैं। तो ऐसे हमें हाथ से या चम्मच से थोड़ा सा मिक्स कर देंगे पानी डालने के बाद में, ताकि सभी पोहे हैं वो आराम से खिल जाएं। तो बस हमने यहाँ पे पानी डाल दिया और पानी को अच्छे से पोहों को मतलब डुबो दिया है। और अब हमें क्या करना है, चलना कढ़ाई की तरफ और मसाला तैयार कर लेना है। तो सबसे पहले कढ़ाई के अंदर डाल देंगे तेल। जो भी तेल आप यूज़ में लेते हो, रिफाइंड तेल, मस्टर्ड ऑयल, जो भी यूज़ में लेते हो वो ले सकते हो। तो मैंने यहाँ पे सरसों वाला तेल डाला है। उसके अंदर पकने के बाद में, मतलब गर्म होने के बाद में आधी चम्मच राई दाना डाल दिया था मैंने यहाँ पे, क्योंकि पोहों के अंदर अगर खटाई हो तो काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगते हैं। और राई दाना में वैसे खटाई होती है, चाहो तो जीरा भी डाल सकते हो, जो भी पसंद हो। तो हमारे जो राई दाना चटकने के बाद में हम इसके अंदर दो कटे हुए प्याज, दो कटी हुई हरी मिर्ची डाल देंगे और कर लेंगे अच्छे से फ्राई। बस मैंने जितने पोहे ले लिए हैं उसी क्वांटिटी के साथ मैंने यहाँ पे प्याज, हरी मिर्ची, टमाटर लिए हैं। तो सभी प्याज को, हरी मिर्ची को, दोनों चीज़ों को हमने फ्राई करने के बाद में इसके अंदर टमाटर भी डाल दिए हैं। मैंने यहाँ पे एक कटा हुआ टमाटर लिया था। और ये देखिए प्याज, टमाटर, हरी मिर्ची तीनों चीज़ें हमारी अच्छे से फ्राई कर लेंगे। और फ्रेंड्स हाँ, इनको हमें बिल्कुल गलाना नहीं है, थोड़ा सा अगर क्रंची रखेंगे तो पोहों का टेस्ट काफ़ी ज़्यादा टेस्टी आएगा। और एक बात और बता देती हूँ, चाहो तो आप मूंगफली भी डाल सकते हो, बट मैं मूंगफली नहीं डालने वाली हूँ क्योंकि पसंद नहीं है बच्चों को मूंगफली। तो बस मसालों में देखें तो मैंने आधी चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, आधी चम्मच हल्दी पाउडर, नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग सभी चीज़ों को, मसालों को कर देंगे अच्छे से मिक्स। धनिया पाउडर की ज़रूरत नहीं है इसमें, बस यही मसाले काफ़ी हैं। और इधर हमारे ये देखिए पोहे भी अच्छे से पक चुके हैं। तो फ्रेंड्स फटाफट से हमारी चीज़ें बन चुकी हैं। इधर मसाला भी तैयार है, पोहे भी हैं। हमने वेट नहीं किया, फटाफट से बन जाती है क्योंकि सुबह सुबह सबको भूख भूख लग जाती है, फिर भागम भाग रहती है सबको। तो ये बहुत ही जल्दी बनने वाली recipe है, इस recipe को ज़रूर ट्राई करना। तो मैंने पोहों को स्ट्रेनर में निकाल लिया था।
क्योंकि पानी जो था वो हमें अलग करना था। और ये देखिए चम्मच से मैंने इसको थोड़ा सा इस तरीके से मिक्स कर मतलब गिरा कढ़ाई के अंदर ऐड कर दिया। और ये देखिए हमें छलनी की सहायता से पोहों को इस तरीके से मिक्स करना है, आप देख पा रहे होंगे। इसको मिक्स करने की भी यही ट्रिक बिल्कुल परफेक्ट है। इससे क्या होगा, पोहे का एक एक जो पार्ट है, दाना है, वो अलग अलग खिल जाएगा। तो बस हमारे बहुत ही चटपटे से और खिले खिले पोहे बिल्कुल तैयार हैं फ्रेंड्स। कई लोगों से खिले पोहे नहीं बनते, पोहे तो सब बनाते हैं लेकिन नहीं बन पाते हैं, मुझे पता है। लेकिन आप एक बार इस तरीके से बनाओगे तो आपके पोहे भी बिल्कुल भी नहीं चिपकेंगे और बहुत ही खिले खिले शानदार से चिपकेंगे। तो बस हमारे पोहे मैंने इसको अलग बर्तन में निकाल दिया है। हमारे बहुत ही टेस्टी, चटपटी और मज़ेदार सी poha ki recipe बिल्कुल तैयार है। आप इसको एंजॉय कीजिए टमाटो सॉस के साथ, नींबू के साथ, जैसा आपको पसंद हो वैसे आप इसको ट्राई कीजिएगा फ्रेंड्स। बहुत टेस्टी कलर देखिए कितना शानदार आया है, बहुत ही मज़ेदार हमारे पोहे बनके तैयार हैं। आप इस recipe को ज़रूर ट्राई करना। ओके फ्रेंड्स, I hope ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ चैनल को करना सब्सक्राइब, बेल आइकन प्रेस करना ताकि आने वाली हर वीडियो का एक नोटिफिकेशन, एक मैसेज आप तक पहुंच जाए। और लाइक कमेंट शेयर करना बिल्कुल मत भूलना। और आप भी इस poha ki recipe को ज़रूर ट्राई करना, आपके पोहे भी बिल्कुल परफेक्ट ही बनेंगे, इस बात का दावा करती हूँ। बहुत शानदार बनते हैं फ्रेंड्स पोहे। तो ओके फ्रेंड्स, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।